25 सितंबर सोमवार अतिगंड और सर्वार्थ सिद्धि योग से पाँच राशियों के फैमिली लाइफ में मधुरता घुलेगी। चंद्र, मंगल और सूर्य का नवम पंचम राजयोग यात्रा से बड़ा लाभ मिलेगा, लेकिन चंद्र बुध का षडाष्टक दोष और शनि चंद्रमा का द्विद्वादश दोष तीन राशियों को निराश कर देगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 25 सितंबर सोमवार आज का राशिफल। प्रिय साथियों, हम सबको जिंदगी मिली है तो कुछ करके दिखाओ। अगर वक्त बुरा है, खराब है, तो उसे बदल कर दिखाओ। यही आज आपके लिए सफलता का गुरु मंत्र होगा। किसी से डरिए मत, घबराइए मत, सिर्फ प्रयास करिए। प्रिय साथियों, आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं फिलहाल 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को काठमांडू नेपाल में हूं, 6 और 21 अक्टूबर को मुंबई, 8 अक्टूबर गुड़गांव गुरुग्राम, 13 अक्टूबर नोएडा, 14 अक्टूबर गुवाहाटी, पच-, 15 अक्टूबर सिलीगुड़ी, 22 अक्टूबर पुणे, 27 अक्टूबर दिल्ली, 28 अक्टूबर सूरत और बड़ौदा, उन्नीस, अ, 29 अक्टूबर को अहमदाबाद गुजरात में रहूँगा। आप चाहें तो यहाँ पर्सनली मिल सकते हैं या फिर मैं रोजाना ही टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट से जुड़ता हूं, आप भी वैसे जुड़ सकते हैं। प्रिय साथियों, राशिफल में शुरुआत करते हैं गुरु मंत्र से। अगर आपके शत्रु बढ़ रहे हैं तो प्रातःकाल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर भगवान शिव जी और माता पार्वती को सफेद पुष्प अर्पित करें। साथ ही भोलेनाथ का गन्ने के रस से अभिषेक करें और अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय लगातार उच्चारण करते जाइए, कम से कम 3 या 11 मिनट तक। साथ ही पार्वती मां को लाल चुनरी ओढ़ाएं। अभिषेक के बाद शिव चालीसा का पाठ करें। सूर्य उदय और सूर्य अस्त दोनों ही समय किसी प्राचीन शिव मंदिर में दर्शन करके मन की शांति और सुखी जीवन की प्रार्थना करें। और जो माता को चुनरी चढ़ाई है वो चुनरी बाद में आप किसी सुहागिन महिला को गिफ्ट कर दीजिए। अगर आज आपका जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी स्पेशल डे है तो आज भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करें, उनके समक्ष बैठकर लघु रुद्री का पाठ करें और योग्य पंडितों को भोजन करवाएं। भोलेनाथ को भाँग, धतूरा और ठंडाई का भोग लगाने के बाद स्वयं भी ग्रहण करें और भक्तजनों को वितरित करें। इसके साथ साथ आप अपने वजन के बराबर 7 अलग अलग प्रकार के धान गरीब या जरूरतमंद लोगों को डोनेट कर दीजिए। चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज सुबह सात बजकर छप्पन मिनट तक दशमी और बाद में एकादशी तिथि रहेगी। आज ही सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र और बाद में श्रवण नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी, आनंद आदि, सुनफा, पराक्रम और सर्वार्थ सिद्धियों का साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन आज एक नया अतिगंड राजयोग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग का लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा पूरे दिन मकर राशि में रहेंगे और आज के दिन अगर शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो 2 बार मिलेंगे। सुबह सवा दस से सवा ग्यारह बजे तक शुभ का, दोपहर को 4 से 6 बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया रहेगा। लेकिन सुबह साढ़े सात से 9 बजे तक rahu kaal के समय शुभ और मांगलिक कार्य न करें तो बेहतर है।
आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। काम करने का नशा और वर्कलोड भी ज्यादा रहेगा। बहुत सारे काम आपको करने होंगे, इसको ऑर्गेनाइज करिए। वर्क प्लेस पर ऑफिस का इंपॉर्टेंट डेटा संभाल के रखिए। वैल्यूएबल चीजें, आपकी कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट फाइल लापरवाही के चलते आपको कोई डिस्टर्ब कर सकता है, चोरी हो सकती है। बॉस और कलीग से सुर ताल और लय बैठाकर चलिएगा, किसी की शर्त पर काम मत करिएगा। मेरे प्रिय साथियों, स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स हर दम तैयार रहें, कभी भी आपको मौका मिल सकता है, आलस्य को त्यागना होगा। पारिवारिक समस्याओं से यदि आप परेशान हैं तो घर के किसी बड़े मेंबर से साझा करें, उनका मार्गदर्शन लीजिए। फिटनेस को बरकरार रखने के लिए योग, प्राणायाम, ध्यान और चिंतन करिए। भोजन कम, अच्छी नींद और साथ में अच्छा म्यूजिक आपको खुश रखेगा। वृषभ राशि, स्पिरिचुअलिटी, दान, धर्म, कर्म, पूजा पाठ या किसी की मदद करने में आज रुकावट आएगी। वर्क प्लेस पर आपको आगे बढ़ने के लिए ऑफिस के सीनियर से सुर, ताल और लय बिठाना होगा, नई प्रेरणा मिलेगी। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर और साथ में कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए लोगों को आज सावधानी रखनी होगी। नए लोगों से मुलाकात होगी, लेकिन फाइनेंशियली कोई नुकसान दे सकता है। जनरल हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम, आपकी अभिलाषा आज पूरी होगी। घर के किसी महत्वपूर्ण काम में आपको ध्यान देना होगा और ध्यान देने से जब वो काम होगा तो मन खुश होगा, मनोबल भी बढ़ेगा। यदि आप नशीले पदार्थ का सेवन करते हैं तो आपको इन्फेक्शन तकलीफ हो सकती है, असाध्य रोग आपको परेशान कर सकता है। इसलिए अच्छा भोजन, अच्छी नींद, अच्छा सब कुछ आपको खुश रखेगा, नशा आपको दुखी कर सकता है। मिथुन राशि, ननिहाल या परिवार से चेक करिए, किसी के साथ अनबन है उसे दूर करिए। वर्क प्लेस पर आपको अधिक एक्टिव रहना चाहिए। टेक्नोलॉजी के मामले में थोड़े सतर्क रहें, कोई आपको धोखा दे सकता है। खुद को भी अपडेट करें और अपने जो टेक्नोलॉजी चीज है, गैजेट्स है, उन्हें भी अपग्रेड और अपडेट करिए। जो लोग handicraft, construction, mining, machinery, manufacturing business कर रहे हैं, घाटा हो सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स ध्यान रखिए, लाभ मिलेगा और करियर में ग्रोथ के नई विंडोज आपको मिलेगी। संतान और बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य को लेकर अलर्ट रहना होगा। मुंह और दांतों में दर्द आपको परेशान कर सकता है, ख्याल रखिएगा। बात करते हैं कर्क राशि की। समझदारी से साझेदारी निभाइए, यानी love partner, life partner, business partner से समझदारी से पेश आइए। वर्क प्लेस पर यदि ऑनलाइन काम करते हैं तो सभी काम को बांट कर काम करेंगे तो आपके काम जल्दी पूरे होंगे। अतिगंड और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से logistic, tours and travel, transportation, food and beverages के लोगों को, मैन्युफैक्चर से जुड़े हुए लोगों को अपनी टेक्नोलॉजी और अपने लोगों के बीच सुधार लाने से आपका मनोबल बढ़ेगा, पॉजिटिविटी बढ़ेगी। न्यू जनरेशन द्वारा किए जाने वाले सभी प्रयासों में उन्हें ताबड़तोड़ सफलता के लिए ताबड़तोड़ मेहनत भी करनी पड़ेगी। घर के सदस्यों के साथ कोई डिनर पार्टी, कोई गेट टुगेदर आने वाले टाइम में ऑर्गेनाइज हो सकता है, जिसके लिए आज सहमति बन जाएगी। यदि घर पर ही योग, प्राणायाम, ध्यान, चिंतन करें थोड़ा ही 10-15 मिनट ही, तो तनाव काफी कम हो जाएगा। बात करते हैं सिंह राशि की। खर्चे और कर्जे में कैसे कमी लाई जाए, छुटकारा कैसे मिले, इसके लिए आपको कुछ ठोस कदम उठाने होंगे। वर्क प्लेस पर ऑफिशियल काम में मन लगाकर काम करना होगा, लेकिन बहुत सारे काम एक साथ करने पर गलती की गुंजाइश बढ़ जाएगी। बिज़नेस पर्सन के पूर्व के अनुभव उनके वर्तमान के काम बहुत आएँगे और आगे बढ़ाने के लिए कुछ नए लोग आपके साथ जुड़ेंगे। न्यू जनरेशन को फैमिली और फ्रेंड्स के साथ सहयोग मिलेगा और उनके सहयोग से बिगड़े काम भी बन जाएँगे। घरेलू कलह और अशांति वर्किंग वुमेन के स्वास्थ्य, मानसिक और शारीरिक उसमें प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। महिलाओं को आज बहुत कूल रहने की ज़रूरत है। सेहत के मामले में जो लोग किसी बीमारी से ग्रस्त है, नियमित रूप से आप दवाई का सेवन करें और लापरवाही बिल्कुल नहीं करें। कन्या राशि की बात करते हैं। आकस्मिक धनलाभ, अचानक से किसी से मेल मुलाकात खुशी देगी। कुछ नई चीज़ सीखने और पढ़ने और उसे अप्लाई करने का मौका मिलेगा। वर्क प्लेस और बॉस के हाँ में हाँ मिलाइए, उनके मार्गदर्शन से काम बनेंगे, लेकिन किसी दस्तावेज़ पर हस्ताक्षर करने से पहले जाँच पड़ताल ज़रूर कर लीजिए। बिज़नेस के मामले में नई प्लानिंग बना रहे और बिज़नेस पार्टनर उन प्लानिंग का आपको ज़रूर लाभ देंगे और आपका साथ भी देंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स फोकस्ड रहिए, करियर में आगे बढ़ पाएँगे। आज बात करें फैमिली की तो पेरेंट्स के लिए थोड़ा कष्ट कर कष्टप्रद दिन हो सकता है, ख्याल रखिएगा। कैल्शियम की कमी, हीमोग्लोबिन, विटामिन डी थ्री की कमी आपको परेशान कर सकती है, चेक करिए। बात करते हैं छह राशि बाद मैजिकल न्यूमरोलॉजी की, कि अगर आपके डेट, मंथ और ईयर तीनों को टोटल करने के बाद एंड में टोटल तीन आती है तो आपका भाग्य अंक तीन होगा। ऐसे लोगों के लिए मार्च और दिसंबर का महीना शुभ रहता है। बात करते हैं तुला राशि की। अपने माताजी और घर में स्पेशली महिलाओं की सेहत पर विशेष चिंतन करिए। वर्क प्लेस पर ऑफिशियल वर्कलोड अधिक बढ़ने से आपका ट्रैवल भी हो सकता है, परेशान भी रहेंगे, लेकिन काम को ऑर्गेनाइज तरीके से करिए, हर काम में डेडलाइन तय करिए तो काम बन जाएँगे। बिज़नेस पर्सन घाटे को देखते हुए आर्थिक चिंता में परेशान हो जाएँगे। घर में इस दौरान सौम्यता का वातावरण बनाएँ। जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है उन्हें समझने की भी कोशिश करें, हमेशा समझाने का ही काम नहीं करें। शिक्षा को अगर आपके जीवन में सर्वश्रेष्ठ स्थान मिल गया तो निश्चित रहिएगा सफलता आपकी कदम ज़रूर चूमेगी। परिवार के सभी सदस्यों के साथ मिलकर सत्संग करें, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, शिव आराधना करिए। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि की। साहस, करेज, एंथुसियाज्म, हर काम को उत्साह के साथ करिए, घबराइए मत, प्लान करिए, ये दिन आपका है। अतिगंड और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से वर्क प्लेस पर आपके द्वारा किए गए प्रयास तरक्की देंगे। शुभ समाचार किसी से मिल सकते हैं। बिज़नेस पार्टनर के साथ लंबी डीलिंग हो सकती है। छोटी छोटी बातों पर विवाद मत करिएगा। न्यू जनरेशन को लाइफ स्टाइल में सुधार करना होगा और दूसरों को पछाड़ने के बजाय सिर्फ़ अपना काम करते जाइए, थोड़ा रूटीन को बदलिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर का फुल सपोर्ट मिलेगा, जिससे आपको बहुत अच्छा फील होगा। सेहत के मामले में घुटनों का या पैरों का दर्द परेशान कर सकता है। धनु राशि, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज, लाइबिलिटीज, नैतिक मूल्य, आपके कर्तव्य क्या है, उससे पूरा करिए, इनिशिएटिव लीजिए। वर्क प्लेस पर काम को लेकर चल रहा तनाव थोड़ा कम होगा, जिस कारण आपके चेहरे पर थोड़ी सी मुस्कुराहट आएगी। जो लोग बिज़नेस कर रहे हैं उनको ग्राहकों को लुभाने के लिए नई योजनाएँ बनानी चाहिए और पार्टनरशिप बिज़नेस कर रहे हैं, नए लोगों को जोड़ना चाहते हैं, किसी के साथ मीटिंग करनी है, बड़ा फैसला करना है, सुबह सवा दस से सवा ग्यारह, दोपहर को चार से छह के बीच में करिए।
न्यू जनरेशन जितना हो सके विवाद से दूर रहिए और किसी और के काम में टांग मत अड़ाइए। वर्किंग वुमेन को ज़्यादा से ज़्यादा शांत रहने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि उनके अपने पड़ोसियों से कहासुनी हो सकती है। स्वास्थ्य में लापरवाही हानिकारक हो सकती है। बात करते हैं मकर राशि की। आईक्यू और ईक्यू लेवल बेटर होगा, बौद्धिक विकास होगा, कुछ नया पढ़ना, लिखना, सीखना और अप्लाई करने का मौका मिलेगा। वर्क प्लेस पर आपके मन में पॉजिटिव विचार आएँगे, जिससे कई तरह के काम अपने आप बन जाएँगे। बिज़नेस पर्सन के लिए दिन थोड़ा सजग रहने का, हर काम को अपनी देखरेख में करिए, वरना पैसा फंसना, नुकसान और धोखा हो सकता है। स्पोर्ट्स पर्सन की वाणी की वजह से झगड़ा, फसाद और ध्यान न दे पाने की वजह से आपकी परफॉर्मेंस ढीली रहेगी। वाणी पशु न बोलने से कष्ट उठाता है और मनुष्य बोलने से, इसलिए आप ये ध्यान रखिए कि आप बोलो तब अच्छा बोलिए। घर के पूजा स्थान की साफ़ सफ़ाई करें, गणपति बप्पा और शिव जी का आशीर्वाद मिलेगा। हेल्थ को लेकर आँखों में सिर में दर्द परेशान कर सकता है। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुछ कानूनी दावपेच, नई टेक्नोलॉजी, नई चीजें, अपने काम के प्रति अपडेट और अपग्रेड होइए, जिससे आपके आपके काम बनेंगे और कहीं अटकने वाले होंगे तो उससे आप ठीक हो जाएँगे या फिर वो अटकाव कम हो जाएगा। ऑफिशियल काम को लेकर की गई प्लानिंग थोड़ी सी फेल हो सकती है, निराशा थोड़ी ज्यादा रहेगी, इसलिए निराश लोगों के साथ तो बिल्कुल मत बैठिएगा। Food and beverages, hotel, restaurant, manufacturing और कंस्ट्रक्शन जुड़े हुए लोगों को विरोधी तंग करेंगे, आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे और आप पहले जितने एक्टिव थे अब उतने एक्टिव नहीं है, इसलिए लापरवाही मत करिएगा। न्यू जनरेशन उन काम को पूरा करने में रुचि दिखाएँगे जो काम उन्हें संतुष्टि देते हैं, इसलिए क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज आएँगे, आपको खुश रखेंगे। परिवार की जरूरतों और भविष्य की चिंता को लेकर थोड़ी परेशानी रहेगी, लेकिन घर वालों से बैठकर बात करिए, मन का बोझ हल्का होगा। ड्राइव करते समय नशा और गैजेट्स के इस्तेमाल आपको चोट पहुँचा सकता है। मीन राशि, छोटे हो या बड़े हो, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, बॉन्डिंग मजबूत करिए, मधुरता लाइए। करियर को चमकाने के संबंध में किए गए प्रयास सार्थक होंगे और अब लोग आपकी प्रशंसा भी करेंगे, जलने वाले जलते रहेंगे। अतिगंड और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से पार्टनरशिप बिजनेस में बेहतर लाभ के लिए लंबा सोचिए, छोटे प्रॉफिट पर मत ध्यान दीजिए। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने में स्टूडेंट को चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। शुभ परिणाम के लिए हर काम को खुश रहकर करिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर से बातचीत करते समय जुबान का ख्याल रखें, अच्छे वचन बोलें और उनकी भावनाओं की कदर करिए। आप समझिए कि आपको खुद अच्छा लगेगा। Street food, oily food, junk food से परहेज करिए, वरना स्टोमक की तकलीफ हो जाएगी। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करते हैं कि अगर सूर्य और मंगल दोनों ही आपकी कुंडली में सेकंड हाउस में विराजमान हो तो धन में सुधार होता है। साथ ही व्यक्ति अपनी आय को बढ़ाने के लिए वाणी का बड़ा जबरदस्त इस्तेमाल करता है और पढ़ाई लिखाई में स्मार्ट होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जाते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको और अधिक पढ़ाई के साथ मैनेजमेंट के गुर सीखने चाहिए। पुलिस, फौज, प्रशासन में भी ऐसे लोगों को लाभ मिलता है, लेकिन आपके जुबान अहंकार की वजह से आप तकलीफ पाते हैं। जो मैंने पहले क्या कहा था कि जुबान की वजह से लाभ भी कमाते हैं और उसी जुबान की वजह से वो तकलीफ भी पाते हैं और अहंकार और ईर्ष्या भी साफ झलकती। चेक करिए सूर्य मंगल आपकी कुंडली में कहां विराजमान है। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
श्रद्धया इदम श्राद्धम, अर्थात जो श्रद्धा से किया जाए वह श्राद्ध है। 29 सितंबर से 14 अक्टूबर तक पितृपक्ष यानी श्राद्ध पक्ष आपके लिए एक स्वर्णिम अवसर है। प्रिय साथियों, कई बार जन्म कुंडली में पितृ दोष होता है, जिसके निवारण के लिए आपको कई प्रकार के जतन करने होते हैं, लेकिन समय के अभाव के कारण आप नहीं कर पाते हैं। और अगर पितृदोष है तो घर में रुपया नहीं टिकता है, शुभ और मांगलिक कार्य नहीं होते हैं, ना व्यापार ढंग से चलता है, ना नौकरी ढंग से चलती है, ना मन में शांति रहती है, ना घर में शांति रह पाती है। और भी कई तरह के क्लेश और कष्ट आते हैं, बच्चों को चोट लगती है, घर में अकाल मृत्यु हो जाती है। इन सबसे छुटकारा पाने के लिए इस श्राद्ध पक्ष में आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों के सानिध्य में अभिमंत्रित और प्राण प्रतिष्ठित पितृ दोष निवारक साधना पूजन पैकेट हमने तैयार किया है, जिसे आप प्राप्त करके श्रद्धा से इस कर्म को पूरा करिए। पितृ प्रसन्न होंगे और आप अपने जीवन को खुशहाल तरीके से जी पाएंगे। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं।